नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे YouTube के इस चैनल में जिसका नाम है आयुर्वेद एवं घरेलू उपचार। जी हाँ दोस्तों, फिर मैं आपके सामने एक और ऐसा आयुर्वेदिक पौधा लेकर के आया हूँ जिसको आप वीडियो के माध्यम से देख सकते हैं कि यह पौधा जो होता है हमारे शरीर के कौन-कौन से रोगों को दूर करने का कार्य करता है। दोस्तों जी हाँ दोस्तों, इसको मैदा के नाम से पौधा जाना जाता है। मैदा एक ऐसा आयुर्वेदिक पौधा होता है जो कि दोस्तों हमारे शरीर के अर्थराइटिस, जोड़ों के दर्द या फिर पुरुषार्थ से रिलेटेड बीमारी हो या फिर महिलाओं से रिलेटेड बीमारी हो, उन सभी बीमारियों को दूर करने का यह पौधा कार्य करता है। और वास्तव में दोस्तों आयुर्वेद की माने तो यह पौधा जो होता है काफ़ी दिव्य गुण अपने में रखता है। वैसे तो दोस्तों यह जो पौधा पूरे भारतवर्ष में बहुत ही मात्रा में पाया जाता था, पर एक बार की बात है यह पौधा अब आपको जो है सिर्फ देखने को नहीं मिलता, क्योंकि यह जो पौधा होता है अब आपको किसी पार्क में ही देखने को मिलेगा और जो कि किसी ने इसको लगाया हो। दोस्तों इसके जो पौधा होता है इसकी उपयोग जो होता है छाल का उपयोग किया जाता है, इसकी पत्ती का उपयोग आयुर्वेद में बहुत मात्रा में किया जाता है, जिसकी वजह से दोस्तों जो लोग नहीं जानते कि इसकी छाल को निकाला कैसे जाता है वो लोग इसकी छाल को जो चारों तरफ से निकाल लेते हैं, जिसकी बाद से यह पौधा जो होता है धीरे धीरे हमारे भारत से ख़त्म होने लग गया है। दोस्तों मैं यह जो है वन मेला में आया हुआ तो भोपाल शहर में लगता है, जिसमें काफ़ी सारे ऐसे दूर दूर से पूरे भारत से लोग आते हैं, अपने आयुर्वेदिक पौधों को लेकर के आते हैं, उनको क्रय विक्रय करके दोस्तों उनके आयुर्वेदिक लाभ के बारे में भी बतलाते हैं। इस प्रकार से इसमें एक पोस्टर लगा रहता है जिससे पता चल जाता है क्या आयुर्वेदिक पौधा हमारे किस उपयोग में आता है। दोस्तों यह जो मैदा का पौधा होता है, मैंने भी आ, ये जो वन मेला है इसमें से 10 से 15 पौधे लिए हैं और 10 से 15 ऐसे उद्यान में मैंने लगाया जिसकी जिससे यह पौधा जो होता है दोस्तों यह वास्तव में बहुत तेज असर करने वाला होता है। और इसका जो होता है इसके पत्ते का चूर्ण जो होता है दोस्तों आपको बाबा रामदेव की शॉप में भी मिल जाती है। अब मैं ये नहीं जानता कि वो कितना शुद्ध होता है और कितना मिक्स होता है, पर फिर भी मिल जाता है मैदा नाम से। इसकी छाल का पाउडर भी मिल जाता है। तो दोस्तों यह इसकी आप पहचान कर लीजिए, इसके पत्ते जो होते हैं काफ़ी लंबे लंबे होते हैं और काफ़ी बड़ा विशालकाय पेड़ होता है मैदा का, जिसकी छाल का उपयोग जो होता है हमारे घर के लोग करते हैं। तो दोस्तों ये तो हो गई इसकी पहचान। अब जानते हैं इसके कुछ आयुर्वेदिक लाभ के बारे में। दोस्तों जैसे कि इसकी छाल का प्रयोग जो होता है कमर दर्द, अर्थराइटिस हो गया या फिर साइटिका के मरीज हो गए जिनको जोड़ों का दर्द हो गया, उनके लिए इसके छाल का प्रयोग किया जाता है। जिन लोगों को गठियावाद की शिकायत है उनके लिए भी यह पौधा जो होता है काफ़ी फ़ायदेमंद माना गया है। हमारे घर में जो बुजुर्ग होते हैं उन लोगों के घुटनों में दर्द होता है, घुटने की ग्रीस खत्म हो जाती है, जोड़ों में दर्द होता है, कमर दर्द होता है, तो उसमें करना क्या रहता है, इसकी छाल का पाउडर को जो है दोस्तों उसमें जो है दोस्तों आपको जो क्या करना है, इसकी छाल का पाउडर ले लेना है। छाल के पाउडर को हल्का गुनगुने पानी में डाल करके अच्छी तरीके से बॉईल करके इस पानी को पीने से या आपके कमर दर्द को ठीक करने का कार्य करता है।
कमर दर्द हो चाहे अर्थराइटिस हो, नियमित तौर पे एक से दो ग्राम की मात्रा में पीने से यह शरीर के सभी प्रकार के जोड़ों को, जोड़ों के दर्द को दूर करने का कार्य करता है। जिन लोगों को चोट लग जाती है, घाव हो जाता है या फिर उनका खून जो होता है वो बंद नहीं होता, काफ़ी गहरा गड्ढा हो जाता है, तो उन लोगों के लिए भी दोस्तों इसकी छाल जो होती है अमृत के समान मानी गई। ताज़ी छाल आपको लेकर के आ जाना, उसमें थोड़ी सी कच्ची हल्दी मिलाना और अच्छे तरीके से इसकी लुगदी बना करके आपको जो है अपने घाव पर रख लेना। घाव पर जैसे ही आप रखेंगे दोस्तों, आप देखेंगे कि दो से तीन दिन के मात्र अंदर ही मात्र आपका घाव जो होता है वो सूखने लग जाता है, नई चमड़ी उसमें आने लग जाती है। काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, इसलिए भारत से यह पौधा धीरे धीरे लुप्त होने की कगार पर आ गया है। दोस्तों, जो लोग पुरुषार्थ से रिलेटेड जिन लोगों को शारीरिक कमजोरी रहती है, उनके लिए भी मैदा जो होता है काफ़ी फ़ायदेमंद पौधा माना गया है। इसकी छाल का जो होता है दोस्तों, एक से दो ग्राम की मात्रा में, उसमें दोस्तों आपको इसकी छाल को ले लेना है। इसकी छाल को जो है दूध के साथ में इस्तेमाल करने से, दूध या फिर शहद के साथ में इस्तेमाल करने से यह आपके शरीर के वीर्यवान बनाने का कार्य करता है। जिन लोगों की शुक्राणुओं की संख्या कम है, उनकी भी बढ़ाने का कार्य करती है। तीसरा दोस्तों, जिन माता और बहनों को लुकोरिया की समस्या रहती है, लुकोरिया यानी कि सफ़ेद पानी जाने की समस्या रहती है, उन माता और बहनों के लिए भी यह पौधा जो होता है काफ़ी फ़ायदेमंद माना गया है। उसमें आपको करना क्या है, इसकी जो छाल होती है, इसकी ताज़ी छाल को ले लेना है। एक लीटर पानी में कम से कम सौ से डेढ़ सौ ग्राम की मात्रा में छाल को अच्छे तरीके से डाल देना है कुचर करके, और उसका जो होता है आपको चूर्ण उसको अच्छे तरीके से पका लेना है। जब वो पक जाए और कम पानी बच जाए तो उस पानी को जो है दोस्तों आपको जो सिप सिप करके एक से दो ग्राम की मात्रा में पीने से हमारी माता और बहनों में जो सफ़ेद पानी जाने की समस्या रहती है उससे निजात दिला देती है, जिससे उनको कमजोरी नहीं होती है। अतिरिक्त महामारी में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। जिन माता और बहनों को अतिरिक्त महामारी जाती है, यानी उनका ब्लड अत्यधिक जाता है या फिर उनका जो एक एक महीने में भी दो से तीन बार उनका महामारी आ जाती है, तो उनके लिए भी अब काफ़ी फ़ायदेमंद माना गया है। दोस्तों, मैदा की काफ़ी काफ़ी जैसे इंदौर शहर में हो गया, काफ़ी ऐसे पार्कों में जो है काफ़ी मात्रा में यह पौधा लगा हुआ और लोग बाग जो होते हैं इसको सहेजने का कार्य भी करने लगे हैं, क्योंकि इसका आयुर्वेदिक गुण अत्यधिक है। इसके पत्तों का पाउडर बना करके पीने से दोस्तों आपके शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है, जिससे आप रोगों से लड़ने में काफ़ी आपको मदद मिल जाती है। सर्दी, खांसी, जुकाम में इसके पत्तों का इस्तेमाल करने से, हल्की सी अदरक और हल्की सी लहसुन डाल करके उबाल करके इसका काढ़ा पीने से यह आपके सर्दी, खांसी, जुकाम को चुटकियों में दूर करने का कार्य यह पौधा करता है। दोस्तों मैदा जो होता है, मैदा का पौधा काफ़ी आयुर्वेदिक गुणों में अपने में समाहित रखने वाला पौधा होता है। पुरुषार्थ को भी यह बढ़ाने वाला होता है, माता और बहनों की शारीरिक कमजोरियों को भी दूर करने वाला होता है। बांझपन में भी दोस्तों इसका काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान माना गया है। जिन लोग, जिन पुरुषों में बांझपन की शिकायत रहती है, बांझपन यानी कि वो पुरुषों में जो बांझपन की शिकायत रहती है, जिसकी वजह से वह जो है उनकी उन, उनको संतान नहीं होती, जिनकी वजह होती है शुक्राणुओं की कमी होती है, जिससे यह आपके शुक्राणुओं की संख्या को बढ़ाने का कार्य करता है, साथ में आपने चुस्ती एवं तंदुरुस्ती दिलाने का कार्य यह पौधा करता है। काफ़ी सारे रोगों से लड़ने में भी यह मैदा का पौधा आपका काम करता है। तो दोस्तों हर नवंबर हर दिसंबर में दोस्तों नवंबर से दिसंबर के माह में यह वन मेला लगता है। मध्य प्रदेश राज्य के भोपाल शहर में यह मेला लगता है। वहाँ आप इसके पौधे को भी ले सकते हैं। काफ़ी सारे ऐसे आयुर्वेदिक पौधे आते हैं जिनके बारे में बताया भी जाता है, उसको भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों आशा करता हूँ कि आज ने आप आज आज आप वीडियो के माध्यम से मैदा के आयुर्वेदिक लाभ के बारे में जान गए होंगे। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। और दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को ऑल कर लीजिएगा, जिससे आपको हमारे और भी आयुर्वेद से रिलेटेड वीडियो मिलते रहेंगे। अगर आप हमारे फेसबुक पेज पर यह वीडियो देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को तुरंत फॉलो कर लीजिए, जिससे आपको हमारे और भी आयुर्वेद से रिलेटेड वीडियो मिलते रहेंगे। आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलेंगे किसी अन्य आयुर्वेदिक पौधे और उसके उपचार के साथ में। तब तक इजाजत दीजिए, हर हर महादेव दोस्तों।